सौरभ।
जी देखिए, अभी कोनिका इतनी जानकारी है कि अब से आधे घंटे के अंदर प्रधानमंत्री की तरफ से कोई बड़ा ऐलान किया जा सकता है, एक बड़ी अनाउंसमेंट प्रधानमंत्री कर सकते हैं, यह भी जानकारी आई है और इतनी ही जानकारी है फिलहाल। अब देखते हैं प्रधानमंत्री कैसे और क्या ऐलान ये करते हैं। सूचना अभी जो आई है वो ये कि आधे घंटे के अंदर प्रधानमंत्री की तरफ से कोई देश के साथ बड़ी जानकारी शेयर की जा सकती है कि किस सिलसिले में होगा ये अभी नहीं कहा जा सकता है। यूं तो आप देखिए, नोटबंदी का ऐलान किया था तो उसके लिए बाकायदा वक्त दिया गया गया था कि आठ बजे प्रधानमंत्री एक बड़ी जानकारी जो है वो देश को देंगे। अभी हमें जो बताया जा रहा है वो इतना ही कि आधे घंटे के अंदर, यानी अब इस वक्त पांच बज रहे हैं, साढ़े पांच बजे तक प्रधानमंत्री कोई बड़ी अनाउंसमेंट कर सकते हैं, ऐसी सूचना हमें मिल रही है। लेकिन अभी आपको बता दें, प्रधानमंत्री की तरफ से इसको लेकर के अभी हमने उनका एक्स पर जो ऑफिशियल हैंडल्स हैं उनको देखा, इस पर ऐसी कोई जानकारी नहीं शेयर की गई, लेकिन IndiaTV को यह जानकारी मिल रही है कि थोड़ी देर में उनकी तरफ से कोई बड़ी अनाउंसमेंट की जा सकती है, कोई बड़ा ऐलान नरेंद्र मोदी कर सकते हैं। अब ये किस सिलसिले में होगा ये अभी हम इस पर कोई कयास नहीं लगाना चाहेंगे, क्योंकि थोड़ी देर में वो खुद सामने आकर जो भी मुद्दा है वो रखेंगे देश के सामने। अभी इतनी जानकारी है कि प्रधानमंत्री की तरफ से एक बड़ा ऐलान और एक बड़ी अनाउंसमेंट की जा सकती है। देखिए, कुछ बड़े फैसले जो हैं वो हाल में ही केंद्र सरकार की तरफ से लिए गए, चाहे एलपीजी के सिलेंडर पर सौ रुपया दाम कम करना हो। इसके अलावा आपने देखा था कि जो गन्ने की किसानी करते हैं किसान, उनके उसके एमएसपी, उसका जो दर था उसको बढ़ाना हो, तो ऐसे कई ऐलान तो प्रधानमंत्री की तरफ से और केंद्र की कैबिनेट की तरफ से पीछे किए गए हैं और बड़े फैसले लिए गए हैं। लेकिन अब ये प्रधानमंत्री की तरफ से कैसी, किस बात की जानकारी दी जाएगी, कोई बड़ी ऐलान किया जाएगा, इसको अभी हमको देखना होगा। एक हमको याद आ रहा है कि एक बड़ी घोषणा जो है की गई थी, उत्तर पूर्व में एक उग्रवादी संगठन के साथ समझौता भारत सरकार का हुआ था, तो वो प्रधानमंत्री ने किया था। आ, तो ये किस सिलसिले में है ये अभी हम नहीं कहा जा सकता है बहुत ज्यादा, लेकिन चूंकि अब इलेक्शन की अनाउंसमेंट भी, देश में लोकसभा चुनाव की अनाउंस घोषणा भी आने वाले माना जा रहा है कि दो चार दिन के अंदर अंदर हो, हो सकती है, उससे पहले प्रधानमंत्री की तरफ से क्या बड़ी घोषणा या क्या बड़ी जानकारी देश के साथ साझा करना ये मुमकिन है, थोड़ी देर में हमको पता चल जाएगा। जो जानकारी है उसके मुताबिक अगले आधे घंटे के अंदर प्रधानमंत्री हो सकता है ये ऐलान कोई करे। अब वो टीवी पर आएंगे क्या, जैसे वो राष्ट्र को संबोधित करते हैं उसी तरीके से होगा, ये अभी नहीं कहा जा सकता। अभी जानकारी इतनी है कि नरेंद्र मोदी कुछ बड़ा फैसला लेने वाले हैं और वो उसकी घोषणा अब से आधे घंटे के अंदर करने जा रहे हैं। तो फिर एक बार आपको बता दें, ये बड़ी खबर है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब से थोड़ी देर में कोई बड़ा ऐलान कर सकते हैं। संभव है ये कि उनकी तरफ से कोई बड़ी घोषणा की जाए या कोई बड़ी इंफॉर्मेशन है जो वो खुद देना चाह रहे हैं देश को। देवेंद्र पराशर हमारे पॉलिटिकल एडिटर जुड़ गए हमारे साथ। देवेंद्र, क्या पता लग पा रहा है आपको?
और दो तीन चीज़ें हैं सर। पहली बात तो ये कि जैसा कि आप बता रहे हैं कि अगले आधे घंटे के अंदर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोई बड़ा अनाउंसमेंट करेंगे, ये कंफर्मेशन के साथ हम लोग बता रहे हैं। दूसरी चीज़ कि वो ऐलान जो किया जाना है वो फैसला ऑलरेडी हो चुका है, हमें ये बताया गया, बस उसके बारे में ऐलान किया जाना है। तीसरी चीज़ की परिस्थितियाँ जो दिख रही हैं उसके हिसाब से आप मान कर चल सकते हैं, और ये सिर्फ मान के अभी चला जा सकता है, इसके बारे में कंफर्मेशन बिल्कुल भी नहीं है कि उसका सब्जेक्ट क्या होगा, लेकिन संभव है कि CAA के रूल से संबंधित कोई बात कही जाए, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एक अंदाजा है। गृह मंत्रालय के सोर्सेज ने इतना जरूर हमें सौरभ बताया है और कि अलर्ट पे रखा गया है और संभव है कि रूल्स नोटिफाई आज ही कर दिए जाएं। तो ये गृह मंत्रालय के सोर्सेज के द्वारा कहा जाना है। उस आधार पर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि शायद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो संबोधन होगा, जो ऐलान होगा, उससे संबंधित हो सकता है। लेकिन मैं फिर एक बार दर्शकों के लिए क्लियर कर देना चाहूंगा कि इस बारे में कंफर्मेशन नहीं है कि वो सब्जेक्ट क्या होगा, बस इतना कंफर्मेशन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगले आधे घंटे के अंदर कुछ बड़ा ऐलान करने वाले हैं। फैसला हो चुका है, सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देश को बताना है कि वो फैसला हुआ क्या है। सौरभ?
जी, आमतौर पर ऐसी जब कोई प्रधानमंत्री को कोई घोषणा करनी होती है या देश को कुछ बताना होता है तो आ, हमने देखा है कि सोशल मीडिया के जरिए वो इसकी एक प्रायर इंफॉर्मेशन दे देते हैं, एक नोटिस दे देते हैं। इस बार ऐसा नहीं हुआ। लेकिन देवेंद्र,
और डिपेंड करता है सौरभ कि कई बार ऐसा भी हुआ है कि बिना सोशल मीडिया इंफॉर्मेशन के ऐसी चीजें बताई जाती हैं। जैसे आपको ध्यान होगा कि कृषि कानून को जब खत्म किया गया था तो वापस लेने का जो फैसला था वो हम लोगों ने पहले उस बात का अनाउंसमेंट किया था, तो उस पहले बता दिया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये अनाउंसमेंट करने वाले हैं। तो ये सिर्फ और सिर्फ विषय को लेकर जरूर सौरभ ये रहेगा कि अभी वेट करना ज्यादा बेहतर रहेगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो फैसला है, जो फैसला सरकार ने लिया है, वो फैसला किस संबंध में है। दूसरी बात की जैसा कि पहले भी मैं कह रहा हूं कि CAA के रूल्स नोटिफिकेशन को लेके गृह मंत्रालय की तरफ से लगातार ये इंडिकेशन मिल रहे हैं कि CAA का रूल नोटिफाई आज किया जा सकता है। पहले आपने गृह मंत्री अमित शाह को सुना होगा कि जब वो बंगाल गए थे कि लोकसभा चुनाव से पहले CAA के रूल जल्द नोटिफाई कर दिए जाएंगे। अब जबकि चुनाव की तारीखों के ऐलान के बारे में अंदाजा लगाया जा रहा है कि 16 तारीख हो सकती है, वो तारीख 16 या 17 जब हो तो उससे पहले ये रूल्स नोटिफाई किए जाने ही थे। गृह मंत्रालय के सोर्सेज आज ये इंडिकेशन दे रहे हैं वो आज भी हो सकता है। उसमें रूल नोटिफाई करने की प्रक्रिया सौरभ सिर्फ ये होगी कि एक गजट नोटिफिकेशन आएगा और ई गजट नोटिफिकेशन उसको वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा और देश को बता दिया जाएगा। संभव है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उससे पहले उस संबंध में भी बोल रहे हो। ये भी संभव है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसी और फैसले के बारे में अनाउंसमेंट करने वाले हों। सौरभ,
ये तो देखेंगे देवेंद्र, ठीक बात है। और अभी कोई कयास लगाना जो है वो गलत ही होगा क्योंकि थोड़ी देर में प्रधानमंत्री को खुद अनाउंसमेंट करनी है। तो आपने क्लियर कर दिया कि ये हमारी जानकारी नहीं है, लेकिन ये मुमकिन है कि हो सकता है CAA वो सब्जेक्ट हो जिस पर वो बोले इसके बारे में। लेकिन आप देश को, दर्शकों को ये जरूर बता दीजिए कि इस कानून की अभी की वस्तु स्थिति क्या है और आज आज जो होने जा रहा है उसके बाद क्या होगा।
और CAA के रूल्स को लेकर सौरभ देखें तो चार साल पहले CAA के बारे में कानून बना दिया गया था, यानी कि पार्लियामेंट के द्वारा वो कानून बना दिया गया। प्रक्रिया ये होती है कि मोटे तौर पे तो आपने कानून बना दिया, जैसे कि यहाँ से इन तीन देशों से धार्मिक उत्पीड़न के आधार पे जो लोग आए हुए हैं, छह धर्मों के लोग, उनको यहाँ नागरिकता दी जाएगी। लेकिन उस नागरिकता देने की प्रक्रिया क्या होगी, जैसे कैसे आवेदन करना होगा, आ, किस प्रक्रिया, किस प्रक्रिया से कौन कौन से कागजात जरूरी होंगे, ये सारे रूल्स में आते हैं, वो कानून में नहीं होते। तो उसके लिए कानून बनने के बाद रूल्स को नोटिफाई करना जरूरी रहता है। पिछले चार सालों में आठ बार रूल नोटिफिकेशन की जो तारीख थी वो बढ़ाई गई है। जो सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन कमेटी है, पार्लियामेंट की कमेटी, उसमें हर छह महीने के बाद उसको एक एक्सटेंशन लिया जाता था, क्योंकि वहां पे बताना जरूरी होता है कि जैसे, और उसकी प्रक्रिया सौरभ ये रहती है कि अगर आपने कोई कानून बनाया तो कानून तो पार्लियामेंट के थ्रू बन गया, लेकिन उस कानून को लागू करने के लिए जो आप नियम बनाएंगे वो नियम विधि सम्मत है या नहीं, वो पार्लियामेंट की सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन उसकी जांच करती है, ताकि वो भी संविधान के हिसाब से ही रूल्स भी रहे। उसके लिए पिछले आठ बार एक्सटेंशन मांगा गया है। अब उस रूल को नोटिफाई कर देने के बाद उन तीन देशों से जो छह धर्मों के लोग हैं, अगर धार्मिक उत्पीड़न के आधार पर यहाँ पे वो आए हुए हैं तो उनको नागरिकता दी जाएगी, 2014 से पहले आए हैं तो। हालांकि इस बीच में अगर आप देखेंगे सौरभ, तो पिछले दो सालों में लगभग नौ राज्य के तीन डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को गृह मंत्रालय के द्वारा ये अनुमति दी गई थी और ऐसे आवेदनों पे उन्हें नागरिकता दी भी जा रही थी। तो ऐसा नहीं था कि उन सब लोग केस को होल्ड पे रखा गया था, वो दी जा रही थी, लेकिन रूल नोटिफाई करना जरूरी था। ऑलरेडी उसका वेबसाइट बनाया जा चुका है, मोबाइल के थ्रू भी कोई आवेदन दे सकता है, ये सारी चीजें तो ऑलरेडी इंफॉर्मेशन थी। बस ये था कि सरकार की तरफ से कब उस रूल को नोटिफाई कर दिया जा रहा है, अब शायद वो समय आ गया है। सौरभ
जी देवेंद्र, आप कोशिश करें अगर आप लाइव जुड़ जाएं हमारे साथ, क्योंकि अभी तो समय है, जैसा आपने बताया कि आधे घंटे के अंदर ये इंफॉर्मेशन आ सकती है, तो मुमकिन हो तो आप लाइव जुड़ जाइए हमारे साथ। तब तक हम मेहमानों के पास चलते हैं। हमारे साथ चार सीनियर गेस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ हैं विजय त्रिवेदी जी, स्वागत है विजय जी आपका। आ, हमारे साथ संजीव श्रीवास्तव जी हैं, सर आपका बहुत स्वागत है। जयंत घोषाल जी जुड़ रहे हैं हमारे साथ, जयंत जी बहुत स्वागत है आपका। और प्रोफेसर संगीत रागी हमारे साथ है, प्रोफेसर आपका बहुत आपका बहुत स्वागत है। अब देखिए 2014 के बाद से तो कुछ आदत हम लोगों को भी पड़ गई है ऐसे सरप्राइजेस की, ऐसे आश्चर्य जो है वो हमको कभी कभी मिलते रहते हैं। तो आप लोगों का क्या अनुमान है, मैं ये पूछ लेता हूं, क्योंकि थोड़ी देर में प्रधानमंत्री खुद अनाउंस कर देंगे इसको लेकर के। संजीव जी क्या सोच पा रहे हैं?
<laughs> देखिए, कुछ दिनों से एक चर्चा जरूर चल रही थी कि 2019 चुनाव से पहले सबसे बड़ी घटना क्या हुई थी? पुलवामा हुई थी, और उसके बाद ऐसा माना जाता है कि चुनाव ने बहुत, उसने एक नया नया रंग रूप लिया, मोड़ आया, एक और बढ़त बीजेपी की बढ़ी। तो इस बार भी चर्चा ये थी कि ऐसा क्या बीजेपी और ये सरकार करेगी कि सब मान के ही चल रहे हैं कि बीजेपी की सरकार आ रही है। इस पे तो एक सर्वसम्मति सी बनी हुई है देश में, लेकिन वो क्या 400 के नजदीक आने वाली है, 350 पार होने वाली है, 400 पार ना रहेगी या सिंपल मेजोरिटी के आसपास रहेगी तीन पिछली बार का। तो मुझे लगता है जो भी निर्णय आएगा वो ऑब्वियसली जब चार दिन पहले आ रहा है चुनावों के अधिसूचना जारी होने के, तो उसका सीधा सीधा असर बीजेपी कहीं ना कहीं चुनावों से जोड़ के देख रही होगी, ऐसा अभी लग रहा है बिना अनाउंसमेंट सुने।
जी। ओके।
तो देखना बस ये है कि ऐसा कौन सा बड़ा तुर्क का इतना इक्का चला जाना है जो कि चुनावों को, जो ऑलरेडी बीजेपी की जेब में हम सब,
आपको यह लग रहा है कि जो भी प्रधानमंत्री अनाउंस करेंगे वो कहीं ना कहीं सीधा चुनावों को प्रभावित करने वाला होगा।
और तो ऐसा 11 मार्च को कोई और कारण नहीं है चुनावों से कुछ हफ्ते पहले की कोई और बड़ा पॉलिसी डिसीजन जिसका चुनावों से और राजनीति से कोई संदर्भ नहीं हो, कोई मतलब नहीं हो, उसकी फिर आज क्या उसका औचित्य है या आज उसका मुहूर्त क्यों निकल रहा है।
ठीक है जी, बिल्कुल ठीक। विजय जी,
जी देखिए,
आप कठिन काम है, थोड़ा आपको अंदाजा ही लगाना है, वही कर सकते हैं हम।
ये अंदाजा लगाने के जो एक्सरसाइज है ना, ये भी गलत है मेरे हिसाब से कि प्रधानमंत्री जी की घोषणाओं, प्रधानमंत्री जी के हाँ जी ऐलान पर किया जाए, क्योंकि वो बिना उसके भी सरप्राइजेस देते हैं।
क्या करें, अब कुछ बात तो हमें करनी है ना, जब तक वो नहीं आते तो <laughs> आप क्या बात करेंगे
और अभी ऐसा मौका आ गया, जैसे संजीव ने भी जिक्र किया कि चुनाव से पहले, मुझे लगता है यदि कोई घोषणा होगी भी तो वो हिंदुस्तान को और पावरफुल कैसे बनाया जाए, शक्तिशाली भारत जिस पर वो बार बार जो जोर देते हैं, यदि ऐसा कुछ हुआ। लेकिन मैं किसी भी तरह के कयास लगाने के संभावना नहीं देखता। इतना जरूर देखता हूँ कि CAA के नोटिफिकेशन के लिए प्रधानमंत्री जी को ऐलान करने की जरूरत नहीं, वो एक केवल ऑफिशियल प्रोसेस जैसा है। यदि करना भी हो तो home minister कर सकते हैं, वैसे उसकी भी जरूरत नहीं है क्योंकि वो एक नोटिफिकेशन जो है नोटिफाई करना है केवल रूल्स को।
सर। लेकिन एक बात है, मैं जैसा देवेंद्र ने कहा कि ऐसा जानकारी ऐसी मतलब हम हम आभास कर पा रहे हैं कि शायद उस पर बोले। CAA तो कानून बन गया 2019 में, लेकिन उसके ऊपर जो हंगामा प्रदर्शन बवाल जो हुआ, हो सकता है क्या कि प्रधानमंत्री आ रहे हैं तो एक उसकी भूमिका देश के सामने फिर से रखें, एक प्रस्तावना रखें कि ये हम इसको अब लागू करने जा रहे हैं और क्यों करना जरूरी है।
जी। नहीं, मैं उनकी घोषणाओं पर कयास नहीं कर सकता। मैं इतना समझ सकता हूँ कि वो कुछ ना कुछ ऐसा ऐलान यदि कर रहे हैं तो वो होगा जिससे आपको लगे कि भारत जो है, देश जो है वो और ज़्यादा ताकतवर हुआ है, और ज़्यादा इससे ज़्यादा मैं नहीं लगा सकता।
इससे ज्यादा आप और कुछ अभी अंदाजा नहीं लगाना चाहेंगे। अरे देवेंद्र पराशर लाइव जुड़ गए हमारे साथ और हमारे वरिष्ठ सहयोगी निर्णय कपूर भी हमारे साथ हैं। जी देवेंद्र, इतनी देर में वैसे तो ज्यादा वक्त हुआ नहीं, दो चार मिनट में अगर आपको कुछ और पता चल पाया हो तो।
और सर, आप समझ सकते हैं कि अगर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कोई महत्वपूर्ण ऐलान करना हो, <coughs> आधे घंटे पहले ही वो जानकारी अगर मिल रही है, अपने आप में ये बड़ी बात होती है। वो ऐलान क्या होगा, सब्जेक्ट क्या होगा, किस संबंध में करने वाले हैं, ये पता करना वाकई बहुत मुश्किल काम होता है और वो बताया नहीं जाता है। वो इस लिहाज से आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार की सेक्रेसी मेंटेन की जाती है। और सही बात भी है कि अगर देश के प्रधानमंत्री को कुछ कहना हो तो आप पहले से कैसे उसके बारे में जान सकते हैं। फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कहने का मतलब क्या, अगर हम लोग ही ऑफिशियली उस बात को बताने लगे हैं या कन्फर्मेशन के साथ बताने लगे हैं, तो जो अंदाज़ा है वो सिर्फ अंदाज़ा इस लिहाज से लगाया जा सकता है कि जो परिस्थितियाँ हैं, मैं बार बार इस बात का जिक्र कर रहा हूँ कि जो सर्कमस्टांसेस हैं वो इस लिहाज से हैं। दूसरी बात कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बोलने का मतलब क्या है सौरभ, वो इस लिहाज से आप समझ सकते हैं। और आपको ध्यान होगा कि पिछली बार जब CAA कानून जब लेके आया गया तो उस समय कहीं से भी किसी के भी नागरिकता छीनने को लेकर इसमें एक भी ना कोई क्लॉज था, ना कोई वैसा विचार था, ना कोई वो विषय था, लेकिन वितंडा इस प्रकार का खड़ा किया गया कि आपने देखा कि किस जगह से कैसे हिंसक प्रदर्शन हुआ है, कितनी सारी चीज़ें हुई थी। तो उस माहौल में निश्चित तौर पे सरकार ये ज़रूर चाहेगी कि बहुत ज़्यादा सतर्कता बरता जाए ताकि अपोजिशन या कोई वेस्टेड इंटरेस्ट के लोग इसको उस रूप में फिर से पेश ना कर दें जिससे माहौल ख़राब होने की स्थिति हो। जो हमें सोर्सेज के द्वारा जानकारी मिली उसके हिसाब से, चाहे उत्तर प्रदेश की पुलिस की बात कर लें, आसाम पुलिस की बात कर लें, बंगाल की अगर बात कर लें, तो वहाँ पर बीजेपी नेताओं को पहले से इंडिकेशन दिया गया था कि आपको ये ध्यान रखना है कि अगर जब भी CAA का रूल आए तो कोई ऐसी स्थिति ना हो जाए जो कि माहौल ख़राब होने जैसी स्थिति हो। और जो बंगाल से गृह राज्य मंत्री आते हैं शांतनु ठाकुर, आपको ध्यान भी होगा कि कुछ दिन पहले उन्होंने बाकायदा इस बात का ऐलान भी कर दिया था कि एक सप्ताह के अंदर CAA के CAA के रूल नोटिफाई हो जाएंगे। हालांकि वो इन्फॉर्मेशन उनकी गलत थी, उस समय वो हुआ नहीं, लेकिन सरकार की सतर्कता तो हर लेवल पर यह दिख रही है कि रूल्स नोटिफाई आपको करने ही करने हैं। सरकार के टॉप लेवल से हमें पहले ही ये जानकारी मिल गई थी कि लोकसभा चुनाव के ऐलान से पहले ये किया जाएगा, क्योंकि हमारा ये एक वायदा भी था बंगाल के लोगों से खास तौर पे कि हम इस काम को करने जा रहे हैं। तो उस लिहाज से चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले तो हम इसे करेंगे करेंगे। तो इन सारी परिस्थितियों में आप समझ सकते हैं कि संभव है कि ऐसा हो। मैं सिर्फ और सिर्फ ये एक अंदाज़ा लगा रहा हूँ सौरभ, जानकारी बिल्कुल नहीं है कि आखिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन जो होगा वो किस किस विषय पर होगा। बस इतनी जानकारी है कि आप 20 मिनट और आप उम्मीद कर सकते हैं कि उतनी देर के अंदर।
नहीं देवेंद्र, जो आप कह रहे हैं, अगर ये CAA से संबंधित कोई बात प्रधानमंत्री करने जा रहे हैं तो उसकी जरूरत समझ में आती है। जैसा आपने बताया कि उन्नीस की उन्नीस बीस में जो प्रदर्शन हुए थे देश में, बड़ा उससे माहौल खराब माहौल खराब हुआ था और वो एक किस्म का नैरेटिव चला दिया गया कि जैसे इससे देश के मुस्लिम नागरिकों पर कोई प्रभाव पड़ जाएगा, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। तो वही हम लोग बात कर रहे थे कि क्या प्रधानमंत्री एक बार फिर देश को उसके बारे में समझाने के लिए कोई बात कहना चाहें, वरना तो ये काम एक गजट नोटिफिकेशन से हो सकता है जैसे आपने बताया।
बिल्कुल सौरभ, होगा तो गजट नोटिफिकेशन ही, ई गजट नोटिफिकेशन होगा और उसके हिसाब से वेबसाइट पे भी वो नोटिफिकेशन को जारी कर दिया जाएगा। फाइलों में तो वो रहेगी रहेगी, तो फैसला तो वही होगा, प्रक्रिया तो उसी रूप में सामने लाया जाएगा।
लेकिन कोई भ्रम ना फैले तो उस लिहाज से अगर ये संबोधन होता है तो मुझे उस पर कोई बहुत हैरानी नहीं होगी। मुझे ऐसा नहीं समझ में आएगा कि अगर रूल नोटिफाई होने थे तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ये क्यों बोलना पड़ा। मुझे बात बहुत स्वाभाविक सी लगेगी कि पिछली बार अगर इतना ज़्यादा वितंडा खड़ा करने की कोशिश की गई और वो कहीं से भी हकीकत में नहीं थे, दूर दूर तक नहीं, एक अभियान सा चला दिया गया कि कागज़ नहीं दिखाएंगे, जैसे कागज़ किससे मांगा जा रहा था, नागरिकता किसकी छीनी जा रही थी, ये सारी चीज़ें कहीं दूर भी नहीं थी, कहीं स्कीम ऑफ थिंग्स में भी नहीं थी। फिर भी अगर ये ऐसा हुआ तो फिर से उस तरह का माहौल क्रिएट ना हो जाए, खासतौर पर सेंसिटिव राज्य जैसे असम की अगर बात कर लें तो वहाँ पे ऑलरेडी एक मसला बहुत सेंसिटिव है। आज असम के एक अधिकारी से हमारी बात भी हो रही थी दिन में, वो कह रहे थे कि हाँ हम उम्मीद कर रहे हैं कि नोटिफिकेशन आज रात तक हो सकता है और उस लिहाज से हम बहुत ज़्यादा सतर्कता बरत रहे हैं। तो इस रूप रूप में अगर अधिकारियों को पहले से ये मैसेजिंग है तो आप समझ सकते हैं कि सरकार कितनी सतर्कता बरत रही है।
जी
रह गई बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा ऐलान किए जाने की, तो उसके लिए तो निश्चित तौर पर इंतजार करना ज़्यादा बेहतर है कि आखिर वो किस संबंध में हो रहा है। सौरभ।
अच्छा, ये हम लोग बात कर सकते हैं कि सरकार कोई निर्णय लेती है तो उसकी जानकारी हमें कैसे मिलती है या आपको कैसे मिलती है। आमतौर पर सरकार के फैसले जो होते हैं वो कैबिनेट में होते हैं या पार्लियामेंट में कोई कानून बनाया जाता है तो वो सार्वजनिक तौर पर किया जाता है, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। अगर मान लीजिए कोई कैबिनेट की में कोई प्रस्ताव पास हुआ तो कैबिनेट की बाद में ब्रीफिंग होती है, वो बताया जाता है, हमारे जरिए आपको वो चीज पता चलती है। एक दूसरी चीज होती है, जैसे नोटबंदी हुई थी, डीमोनेटाइजेशन हुआ था, तो वो एक वो सरकार का एक ऐसा फैसला था जो कि बड़ा गोपनीय था और वो केवल प्रधानमंत्री के स्तर से ही देश को पता चलना था, ये तय किया गया था। तो वो भी पहले बताया नहीं गया क्या होगा, एक दिन बस वक्त बताया गया कि प्रधानमंत्री आएंगे और वो आपसे कुछ कहेंगे और वो नोटबंदी निकला। दूसरी बात, तीसरी कोई ऐसी चीज हो सकती है जो देश में अभी चर्चा में नहीं है या हमें भी नहीं पता है, हमारा काम आपको खबर देना है लेकिन हमें भी नहीं पता, ऐसा मुमकिन होता नहीं लेकिन कि कोई देश विदेश में ऐसी कोई घटना हो जाए जिसके बारे में प्रधानमंत्री को बोलना पड़े या देश को कॉन्फिडेंस में लेके कोई बात बतानी पड़े। लेकिन अगर कुछ ऐसा होता तो हमें पहले पता चल गया होता, उसमें इतनी सीक्रेसी नहीं रह जाती। अब इससे तो ऐसे लगता है कि कुछ सोचा है सरकार ने और वो प्रधानमंत्री के जरिए ही देश को पता चलेगा, वरना अभी तक वो क्या है इसके बारे में कोई जानकारी किसी को नहीं है। निर्णय।
सौरभ, वैसे तो आ, कुछ भी अगर कहा जाएगा तो वो एक तरह का गेस वर्क होगा, लेकिन आ, जैसा कि आपको मालूम है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ, जब खुद बोलने आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि कोई बड़ा ही ऐलान होगा। आ, जैसा कि अभी आ, हम चर्चा भी कर रहे थे CAA के आ, जो नोटिफिकेशन को जारी करने की बात है उसकी घोषणा हो सकता है वो आ, खुद आकर के ना भी करें, लेकिन आ, जो जिस प्रकार का माहौल अभी बना हुआ है और जो जानकारी हमारे पास है उस हिसाब से पिछले दो तीन महीनों से आ, तैयारी तो काफ़ी हो रही है CAA को इम्प्लीमेंट करने की। मैं आपको बता दूं कि जो पिछली बार भ्रांतियां पैदा हुई थी जब ये संसद में पारित हुआ था विधेयक, उसके बाद तो होम मिनिस्ट्री के द्वारा कई कई छोटी-छोटी फिल्म्स बनाई जा रही हैं ताकि अवेयरनेस एक क्रिएट की जा सके, इसके जो प्रोविजंस हैं उसको लोगों तक सही तरीके से और सही स्पिरिट में लोगों तक पहुंचाया जा सके। इसके लिए काफ़ी एक्सरसाइज हो रही है, बाकायदा राज्यों के साथ लगातार कोऑर्डिनेशन किया जा रहा है। तो जो घटनाक्रम है वो इस तरफ ज़रूर इंडिकेट करता है कि CAA के बारे में शायद कोई घोषणा हो सकती है, क्योंकि अभी आपने देखा होगा कुछ कुछ समय पहले खुद गृह मंत्री ने भी इस बात का अनुमोदन किया था कि CAA को हम लागू करेंगे चुनाव से पहले पहले ही। तो इस वजह से एक जो पॉसिबल गेस है वो ये हो सकता है कि CAA के नोटिफिकेशन की वो बात करें, क्योंकि जो घटनाक्रम जिस तरह से चल रहा है।
जी।
लेकिन मैं आपको बता दूं कि जब प्रधानमंत्री खुद बोल रहे हैं,
आप अपनी बात खत्म कीजिए, निर्णय मेरे पास संभावनाओं में एक सुझाव आया है, बता क्या वो हो सकता है, मैं बात करता हूं उसके बारे में फिर।
नहीं, मैं मैं इसलिए भी ये कह रहा हूँ क्योंकि 2019 के चुनाव से पहले भी अगर आपको याद हो तो इसी तरह से प्रधानमंत्री जो है वो संबोधन के लिए आए थे कुछ समय पहले चुनाव से, और उन्होंने जो अंतरिक्ष के क्षेत्र में हमारी जो स्पेस प्रोग्राम्स हैं उसके डेवलपमेंट के बारे में उन्होंने एक घोषणा की थी। तो जब विजय जी ये बता रहे थे, मैं सुन रहा था कि भाई भारत कितना शक्तिशाली हुआ है या भारत की जो पोटेंशियल्स हैं उसमें कितना विकास हुआ है, हो सकता है उससे रिलेटेड भी आ,
विजय जी ने तो आज कोई गेस लगाया ही नहीं, उन्होंने कहा मैं ये खतरा मोल ही नहीं लूंगा कि क्या हो सकता है।
नहीं, उन्होंने उन्होंने जो बताया कि भाई देश किस प्रकार से तरक्की कर रहा है, आगे बढ़ रहा है, उससे संबंधित कुछ जरूर जानकारी होगी।
चलिए मैं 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 पूछ लेता हूं देवेंद्र, आपसे पूछता हूं, क्या ये क्या ये क्या ये खेती किसानी से जुड़ा कोई मामला हो सकता है? क्या ये एमएस की एमएसपी गारंटी से जुड़ा कोई विषय हो सकता है? बिल्कुल प्योर गेस वर्क है ये, कुछ नहीं।
बिल्कुल सर, दूसरी जानकारी जो मैं दे रहा था कि एक परिस्थितियों की बात तो हम लोगों ने कर ली CAA को लेकर, दूसरी जो परिस्थितियां हैं एमएसपी को लेकर तीन फसल, आपको ध्यान होगा कि पिछले दिनों पंजाब में जब किसान प्रोटेस्ट कर रहे थे तो उस समय सरकार की तरफ से जो ऑफर दिया गया था कि मक्का हो, दलहन हो या कपास हो, कपास पे तो अभी ऑलरेडी वो किया जाता है, लेकिन मक्का और दलहन जिसमें एक तो घटता जल स्तर उसको नियंत्रित किया जा सकता है इस फसल के प्रमोशन के मार्फत, और दूसरा किसानों का हित उससे ज़्यादा बेहतर हो सकता है। तो उसके लिहाज से सरकार एमएसपी की गारंटी देगी, ये ऑलरेडी सरकार के स्तर पर फैसला लिया जा चुका है। यानी कि मक्का, दलहन और कपास, इन तीन फसलों के लिए सरकार एमएसपी की गारंटी देगी और उसके लिए बाकायदा एक वेबसाइट भी बना लिया गया है। भले ही इस प्रपोजल को पंजाब के प्रोटेस्ट कर रहे किसानों ने मानने से इनकार कर दिया था, बावजूद इसके सरकार के स्तर पर यह सहमति थी कि हाँ, इस फैसले को हमें करना है, इस फैसले को किया जाना चाहिए, क्योंकि सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि उन क्षेत्रों में जहाँ पे जल स्तर काफ़ी नीचे जा रहा है, अगर आप ऐसे फसलों को प्रमोट करेंगे तो फिर वहाँ पर आपको फ़ायदा ये होगा कि एक तो जल खत्म होने की समस्या से आप निजात पा सकेंगे। दूसरा, किसानों को उनकी पैदावार का उचित कीमत भी मिलेगी और अलग अलग जो सरकार की एजेंसियां हैं उनके मार्फत ये खरीदारी कराई जा सकती है। पिछले दिनों वाणिज्य मंत्री ने इस बात के इंडिकेशन भी दिए थे। तो ये एक दूसरा विषय भी है जिस पे सरकार की तरफ से ये फैसला लिया जा चुका है।
इस पर ऑफिशियली सरकार कितना आगे बढ़ी है देवेंद्र, क्योंकि ये आंदोलनकारी किसानों को एज एक प्रपोजल दिया गया था जैसा आपने बताया, लेकिन सरकार ने ये बाद में क्लियर कर दिया था कि हम तो ये करेंगे ही अपनी तरफ से।
तीसरा जो गेस वर्क एकदम चल रहा है कि शायद स्पेस को लेके कुछ हो सकता है बड़ा अनाउंसमेंट हो, लेकिन
अभी इसकी क्या वस्तुस्थिति है?
ये हो चुका है सौरभ, और जैसा कि मैं आपको कह रहा हूँ कि यह फैसला सरकार के स्तर पे ऑलरेडी टॉप लेवल पे लिया जा चुका है कि मक्का, दलहन और कपास, इन तीनों के लिए सरकार एमएसपी की गारंटी देगी।
हो चुका है
उसके लिए एक वेबसाइट बनाया जाएगा, उस पूरी उसकी प्रक्रिया की गई है कि कैसे उसका सर्वे कराया जाएगा, किस तरह से किसान उसके लिए अप्लाई कर सकेंगे, ये सारी प्रक्रिया कर ली गई है। किन संस्थाओं के मार्फत वो एमएसपी की गारंटी दी जाएगी, वो खरीदारी की जाएगी, ये भी तय किया जा चुका है। तो इस बाबत सरकार ने तो फैसला कर ही लिया है। भले ही पंजाब में प्रोटेस्ट कर रहे किसानों ने इसे मानने से इनकार कर दिया था, लेकिन देश भर को ध्यान में रखते हुए सरकार ये फैसला कर चुकी है। सौरभ।
जी प्रोफेसर साहब, मुमकिन लगता है ये विषय आपको हो?
आ, मुझे ये मुमकिन लगता है। देखिए, प्रधानमंत्री के बारे में गेस करना बड़ा खतरे से खाली नहीं है और आ, मैं ये मान करके चलता हूँ कि वो कोई बहुत बहुत महत्वपूर्ण चीज़ होगा। CAA का मामला जहाँ तक है, मुझे नहीं लगता है कि प्रधानमंत्री CAA को लेकर के कोई, मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि ये बात होती तो अमित शाह जी के लेवल पर काफ़ी था ये, और सरकार
क्यों ऐसा क्यों लग रहा है आपको?
उसकी भी ज़रूरत
एक नोटिफिकेशन जारी कर देती और अमित शाह आकर के, अमित शाह जी आकर के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल देते, इतना काफ़ी था। दूसरी बात है, क्या पूजा स्थल 1990 91 एक्ट को लेकर के कुछ बोलेंगे प्रधानमंत्री, मुझे इसकी भी संभावना नहीं लगती है। तीसरी बात, जो महत्वपूर्ण बातें जो इस देश में चल रही थी, क्या यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में जो है वो, चूँकि प्रधान भारतीय जनता पार्टी का कुछ कोर इश्यूज थे जिसमें 370 खत्म कर उन्होंने सुलझा लिया है, राम मंदिर का मुद्दा जो है वो सुलझा लिया गया है, बांग्लादेशी इन्फिल्ट्रेशन और आर्टिकल ये यूनिफॉर्म सिविल कोड, इन दोनों मुद्दों पर ही ये दो और मुद्दे थे जो भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनसंघ के एक और मुद्दे थे। इन मुद्दों पर एक स्टेप चला गया है। CAA उसी दिशा में था, एनआरसी उसी दिशा में था। जो दूसरा महत्वपूर्ण मुद्दा है, क्या ऐसी चीजों पर प्रधानमंत्री, या मुझे ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री के पास कुछ ऐसी निश्चित तौर पर कुछ ऐसी सूचना होगी जो देश को वो शेयर करना चाहेंगे और जो आने वाली राजनीति को गंभीर तौर पर प्रभावित करे, हो सकता है चुनाव को भी बहुत जोर से प्रभावित करे।
नहीं तो मुझे नहीं लगता है कि प्रधानमंत्री को इस समय पर चुनाव के कुछ दिन पहले वो ऐसे आए और किसी चीज़ों के बारे में बात करें। कोई न कोई ऐसी उनके पास गंभीर सूचना होगी, कोई न कोई ऐसी ज़रूर बातें होंगी जो वो देश के साथ शेयर करना चाहते हैं, जो बहुत ही गोपनीय होगी। किसी हम लोगों के पास नहीं है, किसी पत्रकार तक उसकी भनक नहीं लगी है। कल तो कुछ दिन पहले ही कैबिनेट की मीटिंग हुई थी, उसमें इस, किसी भी इस प्रकार की चीज़ों का जिक्र नहीं आया था। मीडिया के लोगों को भी कोई भनक नहीं आई थी। और आप ध्यान रखिएगा, चाहे वो एमएसपी का मुद्दा, चाहे वो किसानों, किसान से संबंधित मुद्दा हो, वो भी किसी को भनक तक नहीं लगी थी किसी प्रधानमंत्री जी से विड्रॉ करने वाले हैं। जब नोटबंदी का मामला था, किसी को ये अंदाजा नहीं था कि प्रधानमंत्री जी क्या कहने वाले हैं आज। मुझे लगता है वैसी ही कोई बात होगी उनके पास जो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री जी कहने वाले हैं। और अभी तो आप कयास लगाने में भी मेरा तो दिमाग नहीं चल रहा है कि वो क्या चीजें हो सकती है, क्या दाऊद इब्राहिम को पकड़ लिया है भारत सरकार ने, क्या पता।
क्या पता, क्या पता।
मैं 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 कह रहा हूँ, मैं वह कह रहा हूँ, जो मैंने एक कुछ ऐसी चीजें हैं जो जिसके कारण जो है वो मुझे लगता है भारत
सौरव सौरव
अरे ये बात जो आपने कही है ना, वैसे वैसे मैं बात बता रहा हूं, बहुत एक, ऐसा नहीं है कि लोगों के बीच में इसकी चर्चा नहीं होती।
की राज, हाँ हम्म
लोगों को कई बार लगता है कि हाँ रे हाँ, देख चुनाव से पहले मोदी दाऊद, दाऊद को भी ले आएंगे, लोग बातचीत में कह
नहीं, मैंने बोला
सौरभ
देते हैं।
ना, नीरव मोदी हैं, दाऊद हैं, ये इंडिया के मतलब
सौरभ नहीं, उसके लिए नीरव मोदी के लिए तो अनाउंस करने की जरूरत नहीं।
हाँ देवेंद्र कुछ बोल रहे हैं जी, देवेंद्र बोलिए।
सौरभ, देवेंद्र और निर्णय जो है दोनों ही
एक मिनट सर, देवेंद्र कुछ बोल रहे हैं, सुन लेते हैं।
और सौरभ, दो तीन चीज़। पहली बात तो ये कि और सौरभ दो तीन चीज़ें हैं और जो अपडेट है उसमें पहली बात ये है कि जो गृह राज्य मंत्री हैं शांतनु ठाकुर, जो कि बंगाल से ही आते हैं और बंगाल के उस हिस्से से आते हैं जहां पर CAA बहुत मायने रखता है, यानी कि मतुआ संप्रदाय के लोग जिन इलाकों में रहते हैं, उनका एक प्रेस कॉन्फ्रेंस सौरभ तय किया गया था आज शाम चार बजे। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को उन्होंने साढ़े सात बजे अचानक से टाल दिया है और आप समझ सकते हैं कि ये टाला जाना फिर किस दिशा में इंडिकेट कर रहा है। अन्यथा और उस मसले को लोग बोलते भी रहे हैं, जैसा कि पहले मैंने आपको बताया था कि कुछ दिन पहले बंगाल में उन्होंने इस बात का ऐलान कर दिया था कि अगले एक सप्ताह के अंदर CAA के रूल्स नोटिफाई कर दिए जाएंगे। हालांकि वो इन्फॉर्मेशन उनकी सही नहीं रही, लेकिन आज शाम चार बजे के प्रेस कॉन्फ्रेंस को उन्होंने टाल कर अब साढ़े सात का टाइम मुकर्रर किया है और तकरीबन आधे घंटे पहले ही उन्होंने वो समय टाला है। अब टालने की वजह आप समझ सकते हैं, गेस कर सकते हैं, समझ नहीं सकते, गेस कर सकते हैं।
मतलब है कि अब वो CAA का नहीं मामला है।
दूसरी चीज़ कि कैबिनेट की सौरभ जो पिछली बैठक हुई थी उस बैठक में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था जिसकी जानकारी हमारे पास ना हो, तो उसके बारे में बखूबी मालूम है कि उस कैबिनेट की बैठक में क्या हुआ, जो फैसले लिए जाने थे IndiaTV ने उसको रिपोर्ट किया था, जो फैसले लिए गए उसको रिपोर्ट किया। इसके अलावा कश्मीर में श्रीनगर में जो रैली हुई थी, जो कार्यक्रम हुआ था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, उसके बारे में पीएम मोदी ने तकरीबन पंद्रह मिनट तक ये बताया कि किस प्रकार से सरकार की नीतियों का असर वहाँ पे दिख रहा है और केंद्र की सरकार हो या जम्मू कश्मीर प्रशासन हो, वो ग्राउंड पे जिस रूप में डिलीवर कर रहा है, उसका ये नतीजा था कि श्रीनगर में इतना बड़ा कार्यक्रम हुआ है। तो कैबिनेट में ऐसा अभी कुछ भी नहीं हुआ है अभी तक के कैबिनेट में। आ, अगली कैबिनेट बैठक भी लाइकली है बारह बजे आ, कल, लेकिन उसमें अभी अभी तक के कैबिनेट में ऐसा कुछ नहीं हुआ है जिसकी जानकारी ना हो। सौरभ
जी, जयंत घोषाल जी, आपने तो बहुत सरकारें कैसे काम करती हैं, बहुत सारी सरकारों को देखा है, फॉलो किया है, मोदी सरकार का काम करने का तरीका भी आप अच्छे से जानते हैं। आ, क्या कहेंगे अभी थोड़ी देर में जो घोषणा होने जा रही है?
देखिए, 2014 के पहले पत्रकारिता आसान था। Narendra Modi ji is a very high much I mean unpredictability. Lal Qila में किस कलर के पगड़ी पहन के जाएँगे उसके ऊपर भी स्पेकुलेशन होता रहता है। तो मेरा अभी आज जो मैं अभी जो चर्चा हो रहा है, Devendra Parashar is a very senior journalist और जैसे बोल रहे हैं, चुनाव के पहले ऐसे कोई फैसला होने जा रहे हैं और जो citizenship इशू जो है उसमें देखिए सीएससी का इशू पश्चिम बंगाल, असम अलग अलग इंपैक्ट है। और प्रधानमंत्री जी जब पश्चिम बंगाल में 10 दिन में चार बार आए हैं, तो प्रायोरिटी स्टेट वेस्ट बंगाल तो इस बार है ही, कोई संदेह नहीं है। और वेस्ट बंगाल में Bhajpa is a success story, no doubt if it. अभी राज्यसभा का एमपी भेज रहे हैं पश्चिम बंगाल, मैंने कभी देखा ही नहीं है इसके पहले। लेकिन citizenship इशू में जो ध्रुवीकरण की राजनीति, उसमें ऐसे कुछ नहीं कर सकते हैं मोदी जी जिसमें कोई पश्चिम बंगाल में ममता का भी कोई फायदा हो जाए। ये तो स्वाभाविक है। अगर आज आ, इस समय मोदी जी जब कलकत्ता आए थे, पश्चिम बंगाल में आए थे, कृष्णनगर और जहां जहां भी रैली किए हैं, कोई citizenship का सीएससी का जो इशू है वो छेड़ा नहीं है। लेकिन अगर शांतनु ठाकुर कंसिस्टेंटली बोल रहे हैं कि चुनाव के पहले ये हो जाएगा, और ये जो इशू है, ये इशू अगर पूरी देश में भाजपा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, होम मिनिस्ट्री के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और असम और वेस्ट बंगाल, देखिए दिल्ली में बैठ के पता नहीं चलता है, ये सीएससी का इशू असम में जो है उसका असर है, पश्चिम बंगाल में भी उसमें असर अलग है, क्योंकि असम में it's more with Bengali and non Bengali, और पश्चिम असम में जो हिंदूज हैं, जो असमीज नहीं है, वो भी उसमें विक्टिम कुछ हुआ है, जिसके लिए
नहीं तो दादा आपको लगता है CAA का ऐसा मुद्दा ऐसा है जो मेरिट करता है कि प्रधानमंत्री उस पर बोले?
मुझे मुझे समहाउ समहाउ देखिए मैं गलत हो सकता हूं, क्योंकि ये आज अभी जो चर्चा हो रहा है इसे कंप्लीटली पत्रकार के मतलब ये एक एक्सरसाइज है जिसको फन गेम जैसे लेना चाहिए। मुझे लगता नहीं है कि सीएससी में कोई ऐसे कोई कमिटमेंट प्रधानमंत्री करेंगे जिसमें भाजपा का पश्चिम बंगाल में कोई नुकसान हो जाए।
सौरभ,
ओके,
मतलब क्योंकि पश्चिम बंगाल में अभी
सौरभ एक,
हाँ बोलिए, एक सेकंड रागी जी, सर आपकी बात पर कुछ कह रहे हैं, बोलिए।
अभी भाजपा बहुत सारे
नहीं, नहीं सौरभ जी, पत्रकारिता का मतलब ही यही होता है एक बार ऐसे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय हिटलर के लिए कहा गया था कि हिटलर ने उस, उनके कई एडिटोरियल्स लिखे जाने लगे कि जर्मनी को यहाँ करना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। तो हिटलर ने अपने वॉर चैम्बर में बुलाया और पत्रकारों को बोला कि भाई आप लोग बता दीजिए कहाँ कहाँ हमें अपने आर्मी को डिप्यूट करना है, बता दीजिए।
क्या करना है?
और ध्यान रखिए, लेकिन यदि हार जाएगी तो ये मेरे पास छह गोलियाँ हैं। तो उन्होंने कहा देखिए हम लोग पोस्टमार्टम ठीक कर सकते हैं, लेकिन अभी प्रेडिक्ट करना हमारे लिए बड़ा मुश्किल है।
नहीं, पोस्टमार्टम तो आप लोग करेंगे ही अभी जब आ जाएगा, जब जो प्रधानमंत्री का विषय
अच्छी बताया आपने।
सौरभ, एक चीज मुझे, सौरभ एक लाइन मुझे याद आ रही है कि देवेंद्र और निर्णय जो है ना, दोनों बहुत प्रधानमंत्री कार्यालय के और प्रधानमंत्री के करीबी जर्नलिस्ट में से, सीरियस जर्नलिस्ट में से हैं।
होगा वो सामने आ जाएगा।
लेकिन मुझे वो मई 98 की शाम याद आ रही है, जयंतो दादा को याद होगी कि जब प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी बने थे, और उस शाम को जो अचानक सरगर्मी हुई थी, और मोदी जी को तो आप अनप्रिडिक्टेबल कहते हैं, लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी ने अपना घर बदला था और वो सेवन एल के एम उस समय वहाँ पर जो आर सी आर था वहाँ आए थे सफदरजंग रोड से, और शाम को आधा घंटे पहले ही हम लोगों को बताया गया था कि वाजपेयी जी कुछ अनाउंस करने वाले हैं, और उन्होंने न्यूक्लियर टेस्ट
वो बिल्कुल बिल्कुल।
ओ
होने का अनाउंस किया था। तो प्रधानमंत्री जब अनाउंस कर रहे हो तो उसको प्रिडिक्शन करना इतना आसान, लेकिन वो शाम मुझे आज पता नहीं क्यों याद आई।
मतलब न्यूक्लियर टेस्ट हो चुके थे, वाजपेयी जी ने अनाउंस किया था कि हमने India has conducted nuclear test.
हाँ बिल्कुल, वो सात सफदरजंग रोड से रहा करते थे और वहाँ से वहाँ पर गए थे सेवन आर सी आर में उसी दिन, और शाम को उन्होंने अनाउंस किया था। और कैबिनेट में बहुत सारे ऐसे चर्चाएँ होती हैं, क्योंकि कैबिनेट सीक्रेट वो है मीटिंग, तो इसलिए हमें जरूरी नहीं है कि जो मीटिंग में हुआ वो सब हमें जानकारी हो। सरकार की तरफ से ये तय किया जाता है, क्योंकि बहुत सारे बड़े फैसले बिना कैबिनेट के पास नहीं होते, लेकिन वो कैबिनेट से कब आएंगे ये तो सरकार को तय करना होता है। और कैसे
आपने ऐसी, आपने ऐसा उदाहरण दे दिया न्यूक्लियर डील, न्यूक्लियर बम वाला, और लोगों का धड़कन बढ़ गया होगा।
नहीं, वो जयंतो दा को देखकर मुझे याद आ गया। <laughs>
क्या, क्या हो गया ऐसा जो प्रधानमंत्री को बताना है।
नहीं, वो वो तो प्रेडिक्टेबल प्राइम मिनिस्टर थे उसके बाद में।
संजीव जी, बहुत सारी, बहुत सारे मुद्दे आ गए, लेकिन हमारे, हमारे टेबल पर कुछ भी हो सकता है।
नहीं, चीन को लेकर हो सकता है, पाकिस्तान को लेकर हो सकता है।
<laughs> देखिए, सभी जने घूम फिर के बात एक ही कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर को आउट गेस करना नहीं पॉसिबल है, लेकिन जो दूसरा कंसेंसस बन रहा है पैनल पे आपके सौरभ जी, वो ये भी बन रहा है कहीं ना कहीं शायद कि जो भी फैसला आएगा, अगर वो 11 मार्च 2024 को आ रहा है, जबकि अप्रैल और मई में मतदान होना है और नई सरकार का गठन होना है, तो मेरे, मैं तो आ, ये काफी निश्चितता के साथ कह सकता हूं कि उसका कुछ ना कुछ चुनाव से संबंध है और कुछ ना कुछ उसमें बीजेपी का लाभ है। सरकार चाहे जैसे विजय कह रहे हैं ज्यादा शक्तिशाली दिखे, चाहे जैसे प्रोफेसर रागी ने कहा कि चाहे दाऊद की खबर हो, चाहे CAA की भी हो, पश्चिम बंगाल में नुकसान हो सकता है, लेकिन एक ओवरऑल माहौल तो आ, थोड़ा ध्रुवीकरण का बनता है, उससे भी बीजेपी का लाभ होता है। तो जो भी फैसला अगर वो कोई घोषणा करते हैं तो जिस भी तरह की, उसका एक साइड जो इफेक्ट है या उसका एक कोलैटरल जो बेनिफिट है वो क्लियरली बीजेपी को चुनावों में मिलेगा। इसी दृष्टि से किया जाएगा, नहीं तो अगर आज 11 मार्च तक तो फिर मई के बाद भी कर सकते थे, फिर क्या जल्दी है अभी।
नहीं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं सहमत हूं आपसे।
और आज ये बात करने की और उस पर इतनी चर्चा का एक कौतूहल बढ़ाने की, और फिर आने के बाद जो उसका पोस्टमार्टम चलेगा कितने दिन, क्या क्या खबर आती है, तो वो clearly it has to be with an eye on elections, otherwise फिर तो हम बिल्कुल ही मोदी जी और इनको समझते नहीं बीजेपी।
जी, नहीं, बिल्कुल ठीक है। और सर आधा घंटा बताया गया था जब ये खबर आई, पांच बजने वाले थे, अब साढ़े पांच बज गए हैं, तो तो कभी भी मुमकिन है कि प्रधानमंत्री को हम देखें अचानक उनका चेहरा हमको नजर आए स्क्रीन पर।
अब ये तो सौरभ बाबू आप ही तय कर सकते हैं कि
<laughs> नहीं, कोई कुछ नहीं तय कर सकता, हम भी कुछ तय नहीं कर सकते इसमें।
आ, संजय संजीव जी, आ, संजीव जी आप बड़े बड़े उनको बड़े मुसीबत में आप डाल रहे हैं ये बोल करके।
एंकर का कोई टेंशन नहीं है।
नहीं नहीं सौरभ और
नहीं, उन्होंने तारीफ, अच्छा दूसरी तारीफ आपने बिल्कुल ठीक की देवेंद्र पराशर जी की और निर्णय की कि हमारे दोनों सहयोगी जो हैं प्रधानमंत्री कार्यालय की पर रिपोर्ट भी
आ गए, आ गए क्या?
आ गया
करते हैं और हमको सब पता रहता है अमूमन।
आ गया?
नहीं नहीं, पुराना विजुअल है, अभी का नहीं है, अचानक से ऐसा ना समझे कि वो आ गए और कुछ बोल रहे हैं।
अरे पुराना
नहीं, निर्णय बताएं, आपने सारी बातचीत सुनी, सबकी मन की बात आपने सुन ली, अब अपनी मन की भी बताइए।
तो प्रधानमंत्री
देखिए, एक बात तो तय है, मतलब जो कंसेंसस बन रहा है अभी, जैसे संजीव जी भी बता रहे थे कि डेफिनेटली जो भी घोषणा होगी उसका सीधा रिपरकशन जो चुनाव है आने वाले उस पर तो पड़ेगा, आ, वरना इस टाइम पीरियड को तो नहीं चुना जाना चाहिए था। आ, कोई ऐसी घोषणा होगी जो सच में अनएक्सपेक्टेड होगी, और हम कई बार ये देख चुके हैं। आ, और बहुत वाइल्ड आइडियाज़ जो हैं यहाँ पे निकल करके भी आए, जैसे दाऊद की गिरफ्तारी वाला या फिर न्यूक्लियर एक्सप्लोजन की जब घोषणा हुई थी। तो इसलिए आ, आ, इस मोमेंट पे आप ये नहीं कह सकते कि यही होगा, और ऐसा पास्ट में कई बार हो चुका है, कई बार लोग हाथ जला चुके हैं अपने प्रिडिक्शन करके।
सब हाथ खड़े कर दिए।
कोई उनका एक्सपीरियंस ही
मैंने सिर्फ पहले जो बताया CAA वाला, वो क्योंकि घटनाक्रम जिस प्रकार से डेवलप हो रहा था आ, उसको देखते हुए ये लग रहा था कि इस दिशा में शायद आ, कोई घोषणा हो सकती है, लेकिन वो भी एक गैस ही माना जाएगा, because बहुत सारे
चर्चा करेंगे कि जो पाँच साल से चर्चा हो रही है उसको ऐलान करने के लिए नहीं आने
लेकिन हमें लगा या तो चाइना से या पाकिस्तान से संबंधित
आ, आ, पहलू जो हैं उसके अभी भी क्लियर नहीं है, सरकार उस पर क्या स्टैंड लेगी, क्या, क्योंकि हमने ये ज़रूर पता चला था कि बहुत दिनों से आ, बहुत सारी एक्सरसाइज चल रही है होम मिनिस्ट्री में, जिसमें इस पूरे एक्ट को
पावरफुल कंट्री के तौर पर।
नहीं, थोड़ा सा शब्द का चुनाव शायद आपका कम ही रह गया।
बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से और बहुत ही क्लैरिटी के साथ लोगों के बीच में इस प्रकार से रखने की आ, पूरी योजना बनाई जा रही है, ताकि किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन कोई फैला ना सके, किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन कोई क्रिएट ना कर सके।
मुझे जैसे कि विधि, भारत में विधि मुद्रा में दिखाई दे विजेता विजेता के तौर
अब अगर ये हो, आ, इस दिशा में काम हो ही रहा था तो जाहिर सी बात है उसका अनाउंसमेंट भी हो सकता है, ये भी एक गैस ही हो सकता है। रही बात बंगाल में कोई बहुत बड़ा फ़ायदा ना हो जाए ऐसा सोच करके पूरे देश का जो देश में जो बेनिफिट हो सकता है पोलराइजेशन से उसको अंडरमाइन कर दिया जाए, ऐसा तो मुझे नहीं लगता है। इसलिए जो भी वो घोषणा करेंगे बहुत ही लार्जर एक उसका कॉन्सिक्वेंस होगा चुनावी रणनीति पर भी सभी पार्टियों की।
जी बिल्कुल निर्णय ठीक कह रहे हैं आप। अब जैसे हमने ये एमएसपी गारंटी वाली बात की तो ये सरकार की स्कीम ऑफ थिंग्स में देवेंद्र ने बताया कि इस पर टॉप लेवल पर पहले निर्णय लिया जा चुका है कि ये इंप्लीमेंट हमें करना है कि जहां, जहां तक मक्का, दाल और कपास, इन फसलों पर सरकार जो है वो खरीद करेगी। इस पर ये लगभग गारंटी जैसा ही होगा। ये मतलब जो डिमांड कर रहे थे पंजाब के किसान की फसलों पर एमएसपी की गारंटी दी जाए, इन तीन फसलों पर सरकार एमएसपी की गारंटी दे सकती है। तो उन्होंने तो इस सुझाव को नहीं माना था, लेकिन मुमकिन है कि आ, सरकार इसको अपनी तरफ से लागू कर दे और किसानों को इस पर आना पड़े, अपने आप ही अपने मन से वो इस पर आए। विजय जी,
वो संभावना बनती है, उसको लेकर भी चर्चा हो रही है, लेकिन मैं कह रहा हूँ ना कि जैसे CAA बहुत महत्वपूर्ण आप चर्चा कर रहे हैं, देवेंद्र जी भी कर रहे हैं, निर्णय भी कर रहे हैं और सब लोग भी कर रहे हैं, लेकिन मैं जितना समझ पाया हूँ अभी तक की राजनीति में प्रधानमंत्री जी किसी ऐसी बात की ऐलान नहीं करेंगे जो पाँच साल से चर्चा में चल रहा हो।
हम्म।
इतना एक्सपेक्टेड लाइन पर प्राइम मिनिस्टर चले ऐसा मुझे नहीं लगता है। किसानों को लेकर हो सकता है क्योंकि किसान एक बड़ा वोट बैंक भी है, प्रधानमंत्री बार बार किसान को बड़ी जाति के तौर पर, एक जाति के तौर पर भी कहते रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि जितनी बातें हम सोच रहे हैं वहाँ से कुछ अलग बात आगे निकल कर आएगी। और फिर मुझे लगता है कि भारत को, और ये बात तो ठीक है, मतलब इस बात में कहने में क्या है कि चुनाव में फ़ायदा होगा, चुनाव में फ़ायदे के लिए तो आप सुबह वो द्वारका में एलिवेटेड रोड का उद्घाटन कर रहे हैं, वो भी चुनाव में फ़ायदा पहुंचाएगा। तो प्रधानमंत्री की किसी भी बात का चुनाव में फ़ायदे से, लेकिन जब वो ऐलान होगा तो आपको समझ में आएगा कि ये चुनाव के फ़ायदे से बड़ी चीज़ है, वो राष्ट्र से जुड़ी हुई, हिंदुस्तान से जुड़ी हुई, उसको जुड़ी हुई।
हम्म
जब आप ये कहें कि चुनाव का ऐलान तो किसी भी चीज़ से हो सकता है, प्रधानमंत्री के लिए किसी भी घटना का वो अनाउंसमेंट करेंगे, एक लाख करोड़ की योजनाएं भी अनाउंस करते हैं तो वो भी चुनाव के फायदे की बात होती है, मेट्रो का उद्घाटन भी करते तो वो भी ठीक है, लेकिन मुझे लगता है कि आपको भी ये कहना पड़ेगा कि नहीं, ये चुनाव से ऊपर की चीज़ है, इतर चीज़ है, देश से जुड़ी हुई कोई बड़ी चीज़ को लेकर वो ऐलान करें, ऐसी संभावना मुझे दिखाई देती है, लगता है।
कह देंगे
बाकी तो
जी देवेंद्र बोले बोले।
सॉरी।
और सौरभ, अभी भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Twitter के मार्फत जो अपना बयान दिया उसमें ये कहा है कि हमारे डीआरडीओ साइंटिस्ट के पर बहुत गर्व है जिन्होंने मिशन दिव्यास्त्र यानी कि पहला फ्लाइट टेस्ट ऑफ स्वदेशी developed Agni five missile multiple independently targetable re entry vehicle technology, इसके द्वारा जो टेस्ट किया गया उसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने वैज्ञानिकों को बधाई दी है। तो मिशन दिव्यास्त्र के तहत पहला स्वदेशी अग्नि फाइव मिसाइल जिसमें multiple independent targetable re entry vehicle, यानी कि एक बार में वो कई टारगेट को निशाना साध सकता है। वैसे अग्नि फाइव मिसाइल के लिए मिशन दिव्यास्त्र के तहत साइंटिस्ट ने ये किया जो टेस्ट, उसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के वैज्ञानिकों को बधाई दी है। सौरभ?
जी हाँ, अभी आपने जैसे बताया, हम भी पढ़ रहे हैं ये जो एक्स पर पोस्ट किया है प्रधानमंत्री मोदी ने, proud of our DRDO scientist for mission Divyastra.
Proud of
Mission Divyastra नाम दिया गया था इस मिशन को।
the first fighter.
इसका पहला फ्लाइट टेस्ट हुआ है और ये स्वदेशी तकनीक से निर्मित है अग्नि पांच मिसाइल, जिसमें multiple independently targetable re entry vehicle technology है, जिसका शॉर्ट फॉर्म है एमआईआरवी। तो ये एमआरवी एमआईआरवी टेक्नोलॉजी से लैस अग्नि पांच मिसाइल पूरी तरीके से स्वदेश निर्मित है और इसकी पहली टेस्ट टेस्ट फ्लाइट डीआरडीओ के साइंटिस्ट के द्वारा, वैज्ञानिकों के द्वारा कामयाबी से पूरी कर ली गई है और डीआरडीओ के वैज्ञानिकों को इसके लिए प्रधानमंत्री बधाई दे रहे हैं। एक मिनट हुआ केवल प्रधानमंत्री को यह जानकारी शेयर किए हुए देश के साथ। क्या यही वो जानकारी है जो पहले उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए दी और अब वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए आकर भी इसकी घोषणा कर सकते हैं?
ये तो उलट होगा, प्रधानमंत्री पहले ऐलान करेंगे, उसको ट्वीट पर बाद में मिलेगा। ट्वीट पर जानकारी वो एक रेगुलर इस तरह का जो वो होती है घोषणा, वो करते हैं प्रधानमंत्री। ऐसा संभव ही नहीं है कि प्रधानमंत्री ट्वीट पर पहले जानकारी दें और फिर वो खुद ऐलान करने आए। जो ऐलान होगा उसके बाद वो ट्वीट पर हो सकता है, साइमल्टेनियस भी हो सकता है, लेकिन प्रधानमंत्री के स्क्रीन पर आने, उनके अनाउंसमेंट से पहले किसी ट्वीट पर ये जानकारी प्रधानमंत्री के हैंडल से भी आपको नहीं मिलेगी।
ये तो
ये एक महत्वपूर्ण जानकारी है, विश
तो ये विषय अलग है और उनको जो बोलना वो विषय अलग होगा।
नहीं, ये चूंकि ये ये जो मिशन है बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन ये ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में है।
ये महत्वपूर्ण है, मिशन है। हाँ, हाँ, मैं इसी बात का
यदि मिशन सक्सेसफुल हुआ है
ये
चर्चा कर रहा हूँ।
तो फिर उसके बाद नहीं नहीं
अब तो है ही, अब तो उन्होंने खुद ही कर, कर दिया पब्लिक।
नहीं, ये मिशन तो चल रहा था ना,
चल रहा था और डीआरडीओ के साइंटिस्ट इसके बारे में जान रहे थे, बाकी लोग भी यदि सक्सेसफुल हुआ होगा तो लोग वहां पर जान रहे थे। मुझे लगता है इससे कुछ इतर कोई न कोई न कोई चीज है जो प्रधानमंत्री देश के साथ शेयर करना चाहते हैं।
और वो सोशल मीडिया पर पहले नहीं आएगा कम से कम।
देवेंद्र, जो आप सुन रहे हैं हमारे वरिष्ठ मेहमानों की राय कि अगर प्रधानमंत्री ने कोई सोशल मीडिया पर चीज शेयर कर दी है तो फिर बाद में आकर वो उसके बारे में बोले भी, ये शायद ना हो।
और देखिए सर, उसमें मुझे लगता है कि थोड़ा इंतज़ार इस लिहाज से करना होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऐलान करने वाले हैं, ये बताया गया था, हमें टॉप सोर्सेज के द्वारा जानकारी मिली थी, हमने इस बात को रिपोर्ट किया। वो ऐलान अब किसी मार्फत भी हो सकता है, संभव है कि इससे अलग कुछ आगे वो बोले भी, लेकिन अगर उनको बोलना हो तो ये ज़रूरी नहीं है कि शब्दों के मार्फत वो कम्युनिकेट करें, कई बार टेक्स्ट के मार्फत भी कम्युनिकेशन वो होता है। इसकी अगर टाइमिंग अगर आप देखें तो इस ट्वीट का जो टाइमिंग है वो थोड़ा सा निश्चित तौर पे इस रूप में दिखा रहा है कि ऐसा ना हो कि वही ऐलान होना हो। अभी हम उसको कंफर्म करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या इस बाबत ही हमें जो सोर्सेज से द्वारा जानकारी मिली है, क्या ये वही इन्फॉर्मेशन है या कुछ और भी होना है ये अपने आप में। लेकिन अग्नि फाइव मिसाइल को देखें, और कल सौरभ थोड़ी देर पहले जैसे हम सभी जानते हैं कि कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पोखरण जाने वाले हैं, तो क्या उससे पहले ये एक संदेश देना चाह रहे हैं? उसके बारे में अंतिम तौर पे इंतज़ार करना भी ज़्यादा बेहतर है, जब तक हमें कोई कंफर्मेशन ना मिल जाए सोर्सेज के मार्फत कि क्या इसी संबंध में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बड़ा ऐलान होने वाला है या इसके आगे भी कुछ है। इतना ज़रूर है सौरभ, ये आप मानकर चल सकते हैं कि ऐलान करने का तरीका कोई भी हो सकता है, वो ज़रूरी नहीं है कि ऑडियो विजुअल मीडियम के मार्फत ही हो, कई बार वो तो टेक्स्ट के मार्फत भी आता है। सौरभ?
ठीक है देवेंद्र, आप कंफर्म कीजिए इसे। निर्णय कुछ कह रहे हैं? जी निर्णय,
नहीं, मैं सिर्फ इसमें एक चीज़ ऐड करना चाह रहा था सौरभ कि जब ऐलान होने की बात है तो वो किसी भी ज़रिए से हो सकता है, क्योंकि मुझे याद है वो 2019 का जो मैं जिक्र कर रहा था, जब इंडियन स्पेस वॉरफेयर के बारे में उन्होंने ऐलान किया था तब वो साइमल्टेनियसली हुआ था, जैसे ही उन्होंने बोलना शुरू किया था साथ ही में आ, उनका Twitter पे भी ये इन्फॉर्मेशन आ गई थी, तो वो ज़रिया कुछ भी हो सकता है।
हाँ, तो बोलना शुरू किया ना, उसके बाद कोई मैं कह रहा हूँ साइमल्टेनियस पहले
और आ, उस वक्त भी जब ये ऐलान हुआ था तब यही एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट किया जा रहा था, बहुत सारे गैसेस किए जा रहे थे, और बाद में जो स्पेस वॉरफेयर डेवलपमेंट के क्षेत्र में जो उपलब्धि हासिल की थी इंडिया ने, उसकी जानकारी प्रधानमंत्री ने शेयर की थी। और आज ये जो मिसाइल लॉन्चिंग व्हीकल के बारे में जो ये बता रहे हैं, ये भी एक काफ़ी इम्पैक्टफुल डेवलपमेंट है।
बहुत प्रोमिनेंट बात है और बिल्कुल बहुत मुमकिन है कि यही वो इंफॉर्मेशन हो जो प्रधानमंत्री को शेयर करना।
जी जी बिल्कुल।
थोड़ा सा लोगों को एंटी क्लाइमेटिक लगेगा कि भाई बहुत इसका माहौल बन गया था और वो तो सोशल मीडिया पर कर दिया, लेकिन जानकारी ये थी कि प्रधानमंत्री की तरफ से कोई इंफॉर्मेशन देश के साथ शेयर की जाएगी, इतना ही हम भी कह रहे थे। अब वो हो सकता है वो हो गया हो
नहीं।
नहीं, इस इंफॉर्मेशन से पब्लिक कनेक्ट उस तरह का माहौल नहीं बनता।
जी,
इस इंफॉर्मेशन से हिंदुस्तान की पब्लिक का मतलब ये एक बहुत बड़ी इवेंट है, बड़ा डेवलपमेंट है, लेकिन हिंदुस्तान का जो आम आदमी है उसका कनेक्ट इस घटना से नहीं प्राइम मिनिस्टर के साथ जुड़ता है या इलेक्शन से जुड़ता
तो ये तो खबर में था नहीं कि कितना कनेक्ट होगा।
नहीं। वो तो आप देखेंगे तो समझ आ जाएगा, जब वो प्रधानमंत्री करेंगे तो समझ में आ जाएगा कि हिंदुस्तान में नहीं
नहीं नहीं नहीं नहीं नहीं
नहीं, वो आप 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 आपने सुना, देवेंद्र और निर्णय दोनों ये कहना चाह रहे हैं कि बहुत मुमकिन हो जो ऐलान होना था वो यही ऐलान है, अब वो नहीं आएँगे टीवी पर,
हो सकता है, हो सकता है दुनिया भर में भी लोग बिल्कुल नहीं है। इसके लिए मैं कह सकता हूं कि नहीं, नहीं, नहीं आएंगे तब तो अलग बात है।
अब शायद नहीं आए, ये मुमकिन है।
हाँ, ये हो सकता है यदि ऐलान करेंगे तो ये नहीं होगा।
ये तो आप, आप अपने दिल को ये मना सक, मा, मा, थोड़ा कन्विंस कर लीजिए कि हो सकता है वो ऐलान हो गया है।
नहीं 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 नहीं, जो जो हेडलाइंस आपके स्क्रीन पे आ रहा था, जो आपके
<laughs> नहीं, मैं उसको ऐसे नहीं मानता।
जी।
चैनल का हेडलाइंस था, उसमें ऐसा था कि उसे एहसास हो रहा था कि प्रधानमंत्री संबोधन करेंगे, राष्ट्र का नाम संबोधन वो होगा और जिसमें कोई एक बहुत बड़ी घोषणा होने वाली है, इस प्रकार की बातें आ रही
जी। जी, यदि वो है तो।
नहीं, हमें भी ऐसा ही लगा था।
थी।
ये नहीं, ठीक बात है, ये देवेंद्र इस पर और क्लैरिटी दे सकते हैं।
उसी आधार पर हम लोग कयास लगा रहे थे।
देवेंद्र, ये ये हम ना इसको तय माने ना कि प्रधानमंत्री को टीवी पर ही आकर बोलना है।
देवेंद्र अभी चेक कर रहे हैं जब तक मैं।
और बिल्कुल नहीं सौरभ, ऐसा तो कभी भी नहीं होना चाहिए कि जब भी कोई महत्वपूर्ण ऐलान की बात कही जाती है तो आप समझ सकते हैं कि एक तो कितनी सिक्रेसी रहती है किसी भी चीज़ में, सोर्सेज के मार्फत बहुत मुश्किल से कोई इन्फॉर्मेशन अगर आती है या कुछ बताया जाता है तो वो सिर्फ इस संबंध में होगा कि हाँ कुछ बड़ा होने वाला है, कुछ बड़ा ऐलान हो सकता है, और वो ऐलान कुछ भी हो सकता है, जैसे प्रेस स्टेटमेंट के मार्फत हो या एक्स के मार्फत हो जाए या ऑडियो विजुअल के मार्फत हो या सिर्फ ऑडियो के मार्फत हो जाए, तो वो तो कोई भी तरीका हो सकता है। किस मोड से आप कम्युनिकेट कर रहे हैं इसका बहुत मतलब नहीं रहता है, मतलब इस बात का होता है कि आप क्या कम्युनिकेट कर रहे हैं। और प्रधानमंत्री दफ्तर में जिस प्रकार से चीज़ें क्लासीफाइड होती हैं उन सूचनाओं का इस रूप में बाहर आना तो संभव नहीं होता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौर की जो सरकार है वो तो हमेशा इस बात का बहुत ध्यान रखती है कि जो संवेदनशील सूचनाएं हैं वो यूं ही ऐसा नहीं हो सकता कि बाहर चली जाएँ। और आप समझें कि पहले के दौर में कैबिनेट का एजेंडा इतनी आसानी से तीन दिन चार दिन पहले जैसे ही कैबिनेट की बैठक तय होती थी एजेंडा सर्कुलेट होने लगता था और हम लोगों के पास भी आता था, बाकायदा एजेंडा की कॉपी आ जाती थी। और अब स्थिति ये रहती है कि कैबिनेट की बैठक शुरू होने से दो घंटे पहले भी अगर आप एजेंडा चेक करना चाहें तो बड़ा मुश्किल होता है और अमूमन जानकारी नहीं मिलती है। और वो इस लिहाज से देश के लिए महत्वपूर्ण रहता है कि ऐसा कैसे संभव हो सकता है कि भारत जैसे देश में या किसी भी देश में भारत की सरकार जिस विषय पर बात करके फैसला लेने वाली हो उस फैसला लेने से पहले ही वो ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में चला है। तो ये सारी चीज़ें सेंसिटिविटी बहुत सेंसिटिव होती हैं। प्रधानमंत्री दफ्तर या मौजूदा सरकार उसका बहुत ध्यान रखती है। तरीका ज़रूरी है सौरभ है कि कोई भी हो सकता है, उसमें मैं बार बार ये कोशिश कर रहा हूँ कि ये कंफर्मेशन मिले कि क्या यही ऐलान होना था जिसके बारे में हमें जानकारी मिली थी या कुछ अभी आगे और होना है। ज़्यादा तय मानिए कि शायद यही ऐलान होना था और ये एक बड़ा ऐलान है। सौरभ।
जी जी, ऐलान तो देखिए बड़ा तो है और ये हमारे वैज्ञानिकों की कामयाबी भी है। मिशन दिव्यास्त्र के बारे में प्रधानमंत्री ने देश को बताया कि डीआरडीओ के साइंटिस्ट ने मिशन दिव्यास्त्र को कामयाबी से पूरा कर लिया है, जो कि अग्नि पांच मिसाइल का एक एमआईआरवी टेक्नोलॉजी से लैस एक। अच्छा, फिर और कुछ अपडेट है शायद। जी देवेंद्र।
और बिल्कुल सौरभ, लगभग तय मानिए कि यही ऐलान होना था जिसके बारे में हम लोगों ने पहले रिपोर्ट किया था कि आज कुछ बड़ा होने वाला है। और आप देखें तो स्वदेशी अग्नि फाइव मिसाइल की टेस्टिंग अपने आप में बहुत बड़ी बात है। कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब पोखरण जाएंगे तो वहाँ भी स्वदेशी तकनीक से जिन चीज़ों को डेवलप किया गया है, हम सभी जानते हैं कि वहाँ पे एक ऑपरेशन एक्सरसाइज चल रहा है, तो वहाँ पर जब वो एक प्रदर्शनी का अवलोकन करेंगे तो वहाँ भी बाकायदा एक पूरी गैलरी बनाई गई है जिसमें स्वदेश निर्मित हथियारों को जो डेवलप किया गया है उसकी वहाँ पे प्रदर्शनी लगाई गई है। उन सारी चीज़ों का जायजा लेंगे। और दो हज़ार चौदह के बाद हम सभी जानते हैं कि जब दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए तो उनकी पूरी ये कोशिश थी कि हथियारों के मामले में हमारी विदेशों पर जो निर्भरता है उस निर्भरता को लगातार कम किया जाए और एक तरह से ख़त्म किया जाए। उसके कई सारे फ़ायदे थे और उस लिहाज से न सिर्फ हमारा आयात जो है हथियारों का वो ख़त्म हो, बल्कि हम दूसरे देशों को आयात निर्यात कर सकें, वो हमें कैपेसिटी डेवलप करनी थी। और उस दिशा में पीएम मोदी बार बार इस बात को कह रहे थे। और आज भी सरकार के टॉप सोर्स का ये कहना था कि जब आप लोग लगातार चुनाव की बात कर रहे हैं तो प्रधानमंत्री अपने अधिकारियों को, अपने मंत्रियों को ये कह रहे हैं कि जैसे हम मैं चुनाव जीत के हम लोग आएंगे हमें इस वो प्रोजेक्ट चाहिए जो कि दो का गेटवे हो। शब्द का पीएम ने इस्तेमाल किया था गेटवे, दो सौ दो हज़ार सैंतालीस विकसित भारत का गेटवे होना चाहिए। उस लिहाज से एक एक मंत्रालय का, एक एक डिपार्टमेंट का प्रोजेक्ट हमारे पास होना चाहिए। चुनाव खत्म होते ही जैसे नई सरकार आई आएगी और उस समय हो और वो फैसला वैसा लिया जाएगा। अगला बजट जो जून में आएगा वो उसी रूप में होगा। दूसरी बात उन्होंने मंत्रियों को ये भी कही कि जैसे आप काम कर रहे हैं, चुनाव लड़ने जाने का मतलब ये नहीं हुआ कि आप उस काम को छोड़ दें, आप ग्राउंड पे भी रहेंगे तो यहाँ अधिकारियों से कनेक्टेड रहेंगे और अगर आपको टिकट नहीं मिला तो भी अगली सरकार बनने तक आपके मंत्रालय की जिम्मेदारी आपकी, आपको उसी रूप में काम करना होगा। सौरभ।
एक जानकारी मैं आपको दूं, मैं मेरी अभी आईएनबी में जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस देखता है वो हाई ऑफिशियल्स ने कहा है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से कोई अलर्ट अभी इस तरह का नहीं दिया गया कि प्राइम मिनिस्टर कोई national address address to nation करने वाले।
जी जी ठीक है देवेंद्र, अब वो क्लैरिटी है, वो एड्रेस नहीं होगा, वो उनको जो इंफॉर्मेशन देश के साथ शेयर करनी थी वो उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए कर दी।
नहीं, मैंने अभी पीएमओ के मतलब सोर्सेज से कंफर्म किया है।
एक्सपर्ट जो उन्होंने पोस्ट किया है, अब से बारह मिनट पहले उन्होंने पोस्ट करके मिशन दिव्यास्त्र के बारे में बताया, उसके लिए वैज्ञानिकों को बधाई दी है। ये अनाउंसमेंट भारत प्रधानमंत्री की तरफ से होना था और वो हो चुका है, कोई संबोधन प्रधानमंत्री का नहीं हुआ। आप थोड़ा निराश निराश हो गए प्रोफेसर साहब।
नहीं, मैं निराश नहीं हूँ, बिल्कुल नहीं निराश हूँ। मैं चूँकि आप लोग इतने उत्साहित थे इस चीज़ को लेकर के, तो हम भी कयास लगा रहे थे और ये मेरा शुरू से मानना ऐसा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहाँ से शुरुआत करते हैं जहाँ से हम लोगों की सोच खत्म हो जाती है। कोई भी राजनीतिक पंडित उनको अभी तक पकड़ नहीं पाया है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी उनका अगला स्टेप क्या होगा शतरंज की बाजी में, ये आज तक उसको केस नहीं कर पाया है। इसलिए हमारे लिए भी ये टीवी स्टूडियो में बैठ करके कि प्रधानमंत्री जी क्या कहने वाले हैं, हाँ इतनी बात जरूर है, यदि वो घोषणा करने वाले होते तो मैं विजय से बिल्कुल सहमत था। ऐसी चीज जो भारत को एक ताकतवर देश के रूप में लगता कि हमने विजेता के रूप में, या कोई जिसको कहते हैं ना मैस्कुलिनिटी उससे निकलती, मैस्कुलिनिटी निकलती कि देखो ये नरेंद्र मोदी की ये ये हिंदुस्तान है, ये नरेंद्र मोदी का हिंदुस्तान है, ये हिंदुस्तान वो हिंदुस्तान नहीं है जो मनमोहन सिंह, कुछ न कुछ जिसे हम कहते हैं ना बरगद के वृक्ष, यही प्रधानमंत्री के लिए यह है।
हिंदुस्तान है, ये नरेंद्र मोदी का हिंदुस्तान है।
बाकी सब तो जो है वो बाकी बाकी सब तो बाकी सब तो गमले के पौधे की तरह है।
जैसे सर्जिकल स्ट्राइक में हुआ कि सर्जिकल स्ट्राइक
ये बरगद के वृक्ष की भांति जो है वो वो एक यशस्वी प्रधानमंत्री के रूप में जो उनकी छवि बनी है, वह उसी छवि के अनुसार कोई घोषणा होगी, ऐसा हम सबका मानना था।
जो आपको गर्व मतलब प्राउड फील कराए कि आपको लगे कि ये हिंदुस्तान
जो आपको और दूसरी दूसरी बात, ये पूरे जनता में ये चीजें ये जाए, वो विमर्श का हिस्सा बन जाए, 2024 के चुनाव के विमर्श के केंद्र में वो आ जाए।
विमर्श का हिस्सा बने।
पुलवामा केंद्र में आ गया था, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उसी कारण से हुआ, लेकिन वो पुलवामा केंद्र में आया था।
हाँ, लेकिन केंद्र में।
वैसे ही प्रधानमंत्री की जो कुछ भी घोषणा होती है वो लगभग भारत के राष्ट्रीय विमर्श का मुद्दा बन जाता है।
जी ठीक ठीक।
इसलिए मुझे ऐसा लग रहा था कि प्रधानमंत्री जी कोई ऐसी बात कहेंगे।
नहीं ठीक है, ये भी बड़ी गर्व का विषय है जो उन्होंने बताया देश को, इसके बारे में थोड़ा और जानकारी लेनी पड़ेगी, हमको भी पढ़ना पड़ेगा।